नबसकार दोस्तों स्वागते आप सभी का एक और नई वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर में आपको जनसेवा केंदर के लिए सबसे अच्छा सबसे बेस्ट लैपटॉप बताने वाला हूँ जो की बहुत ही सस्ते प्राइज में आपको मिल जाएंगे जो भी लैपटॉप में आपको बताने वाला हूँ वो काफी सस्ते हैं दरसल आप में से काफी सारे लोग जनसेवा केंदर खोलना चाते हैं और एक अच्छा सा सस्ता लैपटॉप लेना चाते हैं जिसमें जनसेवा केंदर के सभी काम हो सके लेकिन उनको समझ नहीं आ रहा है कि कौन सी कमपनी का लैपटॉप लिया जाए कितने प्राइज तक लैप को तीन चार लैपटॉप बताने वाला हूँ उसमें से आप कोई भी एक लैपटॉप ले सकते हो और उसमें जो है आप जनसेवा केंदर का कोई भी काम कर सकोगे दूसरी बात की ये लैपटॉप पे काफी अच्छा डिसकाउंट चल रहा है अगर आप आज के समय में इस लै ले सकते हैं काफी जबरदस्त लैपटॉप है और इस लैपटॉप के अंदर आप जनसेवा केंदर का कोई भी काम कर सकते हैं इसके अलामा और कोई भी काम करना हो वो भी जो है आप इसके अंदर कर सकते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग करनी हो वीडियो शूट करना हो या फि जी भी आपको SSD मिल जाएगी, Full HD डिस्पले है, Windows 11 आपको pre-install मिलेगा, Original वाला, MS Office 2021 आपको मिल जाएगा, और 15 महीने के लिए जो है, आपको MCA fee का जो antivirus है वो भी मिल जाएगा, इस laptop पे काफी अच्छा discount चल रहा है, केवल आपको ये laptop 33,990 रुपे में मिल जाएगा, और काफी अच्छा laptop है, अगर आप Dell Company का laptop खरीदना चाते हैं, तो ये laptop जरूर आप खरीद सकते हैं, इसे जो है अभी पिछले महीने ही 2000 से जादा लोगों ने purchase किया है, लेकिन अगर आप ये ही laptop लेना चाते हैं, लेकिन i5 processor रहे, तो सेम ये ही model रहेगा, i5 processor के साथ, आपको 43,990 रुपे में मिल जाएगा, बाकि सारी चीजे सेम रहेगी, लेकिन i5 processor इसके अंदर आपको मिलेगा, काफी सारे लोगों को Lenovo के laptop भी पसंद है, अगर आप Lenovo के laptop लेना चाते हैं, तो आप ये वाला laptop ले सकते हैं, Lenovo के laptop भी काफी जबरदस्त होते हैं, ये laptop आपको केवल 33,790 रुपे में मिल जाता है, जो की काफी अच्छा discount इस पे चल रहा है, इसके अंदर आपको Intel का Core i3 12th generation का processor मिलेगा, 15.6 inch की display मिलेगी, Full HD display है, और RGB RAM 512GB SSD के साथ आता है, ग्राफिक कार्ड इसमें inbuilt रहेगा, Windows 11 आपको pre-install मिलेगा, MS Office 2021 मिल जाएगा, जो की काफी अच्छी बात है, अगर आप 33,000 के budget में लिनोवो का laptop लेना चाते हैं, तो ये laptop आप खरीज सकते हैं, काफी जबरदस्ट laptop है, कोई भी काम आपको करना हो, ये सारे काम आप इस laptop से कर सकते हैं, लेकिन दोस्तो काफी सारे लोगों को HP के laptop पसंद है, जैसे कि मुझे, मुझे जो है HP के laptop काफी जादा पसंद है, मैं इन laptop पे काफी जादा भरोसा करता हूं, क्योंकि मैं HP के laptop जादा तर इस्तमाल करता हूं, और ये जो हैं काफी अच्छे चलते हैं, जल्दी खराब नहीं होते हैं, अगर आपको HP के laptop पसंद है, तो आप ये वाला laptop ले सकते हैं, काफी जबरदस्त laptop है, और मैं जो है खुद ये ही वाला laptop इस्तमाल करता हूं, जो कि मैंने इसी साल खरीदा है, इस laptop के अंदर आपको Intel का Core i3 12 जनरेशन का प्रोसेसर मिल जाता है, जो कि काफी MS Office 2021 मिलेगा, इस laptop पे काफी अच्छा discount चल रहा है, जब मैंने खरीदा था, तो ये काफी महंगा था, लेकिन अब ये काफी सस्ता हो गया है, 4-5,000 रुपे ये सस्ता हो गया है, और अब ये केवल आपको 36,990 रुपे में ये laptop मिल जाएगा, अगर आप HP का ही laptop लेना चाते ह तो आप ये वाला जो है laptop ले सकते हैं, 39,990 रुपे में ही आपको ये laptop मिल जाता है, इसमें जो है AMD का Ryzen 3 processor मिल जाता है, जो की काफी जबरदस्त है, बाकी आपको Full HD Display, RGB DDR4 का RAM, 512 GB SSD, AMD का जो Graphic Card है वो मिल जाएगा, Windows 11 Original, MS Office 2019 जो है मिलेगा, ये भी laptop काफी जबरदस्त है, आ आप इसे भी ले सकते हो, केवल आपको 30,000 के price में जो है ये एक अच्छा सा laptop मिल जाएगा, लेकिन अगर आपका बजट 50,000 रुपे हैं और आप HP का ही laptop लेना चाहते हैं, तो आप ये वाला laptop ले सकते हैं, काफी जबरदस्त laptop है, इसके अंदर आपको Intel का i5 processor मिल जाता है, सा भी मैंने आपको laptop बताए हैं, उन सभी laptop में जो है आप जनसेवा केंदर के सभी काम कर सकते हैं, बाकी अदर जो भी काम करना हो, वो सारे काम जो है आप कर सकते हैं, इन तीनों laptop में भी अगर आप confused हैं कि आपको किस company का laptop लेना चाहिए, और अगर आप मेरा opinion जानना चाहते है तो मैं आपको बता दूँ कि आपको सबसे पहले HP के laptop को देखना चाहिए, क्योंकि HP के जो laptop होते हैं, जहां से ये fold होते हैं ये जल्दी खराब नहीं होते हैं, बाकी Dell के laptop भी काफी जबरदस्त हैं, बस यहां से ये जो fold है ये थोड़े से जल्दी खराब हो जाते हैं, बाक बाकी और भी कमपनियां laptop बनाती हैं, जैसे कि Acer, Asus और भी बहुत सारी कमपनियां हैं, आप उनके भी laptop ले सकते हैं, ये मेरा बस एक opinion था, जरूरी नहीं है कि जो मैंने बता दिया, बस आप वही खरीद लिजेगा, लेकिन जो भी मैंने आपको बताए हैं, वो काफी अच् सब्सक्राइब कर लीजेगा, जय हिन बंदे मातरम